बरसात के दिनों में अक्सर देखा जाता है लोगों में typhoid की समस्या होना। typhoid का जो बुखार आता है वह बारिश के दिनों में बहुत ही कॉमन बात है। इस वीडियो में हम जानने वाले हैं typhoid होने के कौन से कारण होते हैं, कौन से लक्षण दिखाई देते हैं और अगर हमें typhoid हुआ है तो डॉक्टर के द्वारा कौन सा इलाज दिया जाता है। हम यह भी जानने वाले हैं जब हमें typhoid होता है तो डॉक्टर के द्वारा सलाइन लगाया जाता है, तो क्या सलाइन लगाना जरूरी होता है या फिर नहीं होता है, सब कुछ हम डिटेल में जानने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। Hello friends, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम है Pooja Sahu. सबसे पहले तो हम जानेंगे कि typhoid होता क्या है। जो typhoid है वह एक तरह का बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जो साल्मोनेला टाइफाई नाम के जो बैक्टीरिया होता है जिसके कारण फैलता है। यह जो इन्फेक्शन है वो सबसे ज्यादा खाना, दूषित जो इन्फेक्टेड खाना होता है उसके और पानी के कारण यह इन्फेक्शन होने के चांसेस होते हैं। इसके अलावा अगर आप साफ सफाई नहीं रख पाते उसके कारण भी हो सकता है। सबसे ज्यादा जो पेशेंट होते हैं typhoid के वो देखे जाते हैं बरसात के दिनों में। ऐसा इसलिए होता है जो बारिश का पानी है अगर बहुत ज्यादा आने के कारण जो बाथरूम का पानी होता है वह हमारे अच्छे पानी के साथ में मिक्स हो जाता है, जिसके कारण वो जो बैक्टीरिया है वो फैलने के चांसेस होते हैं। इसलिए बरसात के दिनों में ज्यादातर देखा जाता है। बरसात ज्यादा आने के कारण, मतलब बारिश अगर बहुत अगर कंटिन्यू में हो रही है, रोज ही हो रही है, तो साफ सफाई नहीं रख पाते हैं तो उसके कारण भी यह इन्फेक्शन हो सकता है। बरसात के दिनों में जनरली देखा जाता है कि जो मच्छर मक्खियां होते हैं वो भी ज्यादा होते हैं, जिसके कारण भी यह जो इन्फेक्शन है वो तेजी से फैलने के चांसेस होते हैं। अब हम जानेंगे कि अगर हमें typhoid हुआ है तो कौन से लक्षण दिखाई देते हैं। अगर हमें typhoid हुआ है तो एक से तीन हफ्तों के अंदर आपको लक्षण दिखाई दे सकता है। आपको तेज बुखार आ सकता है, सिर में दर्द होना या फिर पेट में दर्द होना, या फिर आपको दस्त मतलब लूज मोशन हो सकता है, मतलब ज्यादा ही पेट साफ हो सकता है, पतली लेटरिन हो सकती है, या फिर आपका पेट साफ ना होना मतलब कॉन्स्टिपेशन, यह भी समस्या देखी जा सकती है। थकान लगना, बहुत ही कमजोरी लगना, भूख न लगना, या फिर आपके छाती और पेट में ऐसे छोटे-छोटे गुलाबी कलर के आपको दाने दिखाई भी दे सकते हैं। ये सारे लक्षण दिखाई देते हैं अगर आपको typhoid हुआ है तो। अब हम जानेंगे कि अगर हमें typhoid हुआ है तो डॉक्टर के द्वारा कौन सा इलाज दिया जाता है। अगर हमें typhoid होता है तो उस कंडीशन में सबसे पहले नंबर पे डॉक्टर हमें एंटीबायोटिक दिया जाता है। एंटीबायोटिक क्या करता है, जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है उसे ठीक करने का काम करता है और ये जो typhoid की प्रॉब्लम है वह बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से ही होता है। इस कंडीशन में सबसे अच्छा जो एंटीबायोटिक होता है वह है सिप्रोफ्लॉक्सासिन मॉलिक्यूल का रिजल्ट देखा जाता है, जो हमें फ्लॉक्सिसिप करके ब्रांड नेम से मार्केट में आसानी से मिल जाता है, जो अबॉट कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। यह गोली जो है वह एडल्ट को मतलब बड़ों को सुबह शाम खाने के लिए कहा जाता है। लेकिन अगर किसी को typhoid बार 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 हो रहा है, ये सिप्रोफ्लॉक्सासिन मॉलिक्यूल देने के बाद भी ठीक नहीं हो रहा है, तो उस कंडीशन में अगर ये टैबलेट काम नहीं करती तो एजिथ्रोमाइसिन मॉलिक्यूल का भी यूज किया जाता है। एजिथ्रोमाइसिन जो मॉलिक्यूल है वह सेफ है, दिन में एक बार लेने के लिए कहा जाता है एडल्ट को मतलब बड़ों को, और वो प्रेगनेंसी में भी दे सकते हैं। लेकिन कुछ कंडीशन में क्या होता है कि जो मेडिसिन है मतलब टैबलेट देने के बाद भी अगर पेशेंट को ठीक नहीं लगता है तो उस कंडीशन में इंजेक्शन का यूज किया जाता है।
उस कंडीशन में सेफ्ट्रिएक्सोन मॉलिक्यूल जो होता है वन एमजी का, उसका इंजेक्शन दिया जाता है, जो हमें मोनोसेफ के ब्रांड नेम से मार्केट में आसानी से मिल जाता है। यह इंजेक्शन कंटिन्यू पेशेंट को दिया जाता है, जिससे बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखे जाते हैं। typhoid की कंडीशन में यह मॉलिक्यूल बहुत ही अच्छा काम करता है। इसके साथ ही साथ पेशेंट को पैरासीटामोल की टैबलेट दी जाती है, 650 mg दिन में तीन बार भी दे सकते हैं या फिर 500 mg दिन में दो बार दिया जाता है। यह बुखार को कम करने का काम करता है। इसके साथ ही साथ पेशेंट को पेंटाप्रोजोल प्लस डोमपेरिडोन दिया जाता है, जो खाना खाने के पहले लेने के लिए कहा जाता है या सुबह खाली पेट एक टैबलेट लेने के लिए कहा जाता है। इसके साथ ही साथ अगर पेशेंट को दर्द हो रहा है सिर में तो नेप्रोक्सिन मॉलिक्यूल दिया जाता है और अगर हाथ पैरों में बहुत तेज दर्द है तो एसिक्लोफेनाक पैरासीटामोल प्लस सेराडियोपेप्टिडेज मॉलिक्यूल है, इसका यूज किया जाता है, जिसे सुबह शाम लेने के लिए कहा जाता है। और वो जो एंटीबायोटिक होती है, जो फ्लॉक्सिप नाम का जो ब्रांड नेम का जो हमने एंटीबायोटिक देखा, उसे सुबह शाम लेने के लिए कहा जाता है। जो इंजेक्शन का डोज होता है वह ऐसा होता है कि एक एम जी जो सेफ्ट्राएक्सोन इंजेक्शन है, जो मोनोसेफ के ब्रांड नेम से मिलता है, वह सुबह एक एम जी दिया जाता है और शाम को एक एम जी लगाया जाता है। यह जो टैबलेट या फिर जो भी Treatment चल रहा है typhoid के लिए और जो इंजेक्शन दिया जाता है वो कंटिन्यू पाँच से सात दिनों के लिए पेशेंट को दिया जाता है। अब हम जानेंगे कि अगर हमें typhoid हुआ है तो सलाइन की बॉटल क्यों चढ़ाई जाती है, क्या चढ़ाना जरूरी होता है या फिर नहीं, मतलब आईवी फ्लूइड चढ़ाना चाहिए या फिर नहीं, चलिए जानते हैं। जब हमें typhoid होता है तो हमारे शरीर में पानी की कमी हो जाती है। जब हमें typhoid होता है तो हमें उल्टी होती है या फिर दस्त मतलब लूज मोशन होने लगता है। तेज बुखार के कारण, इन सब कारणों की वजह से भी हमारे शरीर में पानी की कमी हो जाती है, जिसके वजह से सलाइन की बोतल चढ़ाना जरूरी होता है। लेकिन कंडीशन देख के, अगर किसी पेशेंट की कंडीशन उतनी ज़्यादा नहीं है, मतलब नॉर्मल कंडीशन है, उतना इन्फेक्शन नहीं फैला है, तो उस कंडीशन में डॉक्टर ओआरएस का जो लिक्विड होता है या फिर जो पाउडर फॉर्म में होता है बनाने वाला, पानी के साथ मिक्स करके वो दिया जाता है पीने के लिए। लेकिन अगर किसी की सीवियर कंडीशन है, ज़्यादा ही कंडीशन खराब चल रही है, तो उस कंडीशन में उसे तुरंत सलाइन की बोतल मतलब आईवी फ्लूइड चढ़ाया जाता है, मतलब कंडीशन देख के डिसाइड किया जाता है। इस तरीके से typhoid का Treatment दिया जाता है। फ्रेंड्स, अगर यह वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो please like, share and subscribe कीजिएगा। Thank you so much friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।